Hello everyone, welcome to my channel Raise to Power by Suman Sindhwani. So today exercise 7.2 question number 2, state true or false. True false बताने हमने। First statement is cube of any odd number is even, कि कोई ओड नंबर हो उसका क्यूब करें तो वो इवन आता है। ये हमने पहले ही प्रॉपर्टीज पढ़ी थी जब इंट्रोडक्शन की वीडियो में मैंने बताया था कि cube of odd number is odd होता है और इवन नंबर का इवन होता है। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। वन ओड नंबर है, इसका क्यूब वन क्या आएगा, odd. Next odd number three है आपके पास और थ्री का क्यूब क्या होएगा, ट्वेंटी सेवन। तो ये भी ओड था, इसका क्यूब भी ओड है। नेक्स्ट फाइव क्यूब है, फाइव क्यूब वन ट्वेंटी फाइव होता है, फाइव भी ओड था और इसका क्यूब भी ओड आ गया। It means this statement is wrong कि cube of an odd number is even, so this is false. Clear? Now second part, a perfect cube does not end with two zeros. अगर कोई परफेक्ट क्यूब नंबर होगा तो वो टू जीरोस से एंड नहीं होगा। जैसे एक नंबर टेन है, अगर हम टेन का क्यूब करें तो क्या आएगा, टेन का cube ten into ten into ten, three zeros आएंगी। दूसरा नंबर अब हंड्रेड लेने चाहिए, हम हंड्रेड का क्यूब करके देखें तो hundred into hundred into hundred कितनी जीरोज हो गई, टू फोर सिक्स जीरोज आएंगी, one two three four five six zeros आएंगी। इसका मतलब टेन से छोटा कोई नंबर नहीं है जिसका हम क्यूब निकालेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जीरो वाला हंड्रेड ही आएगा, ठीक है। एक जीरो वाला टेन आ गया, टू जीरोज वाला हंड्रेड नंबर आ गया। तो इनका जब हम क्यूब निकालते हैं तो थ्री जीरोज आ रही हैं या सिक्स जीरोज आ रही हैं। जो जीरोज है टू कभी नहीं आएंगी क्योंकि सबसे छोटा नंबर टेन है और टेन का क्यूब वन थाउजेंड है, इसमें थ्री जीरोज आ रही है तो टू जीरोज किसी भी परफेक्ट क्यूब के नंबर में नहीं आएंगी। It means this statement is true. Now next is, if square of a number ends with five then its cube ends with twenty five. कि अगर किसी नंबर का स्क्वायर, किसी नंबर का स्क्वायर फाइव से एंड होता है, किसी नंबर का स्क्वायर फाइव से एंड होता है तो उस नंबर का क्यूब ट्वेंटी फाइव से एंड होगा। तो देख लेते हैं इसको। अब फाइव से एंड होने वाले नंबर फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फाइव से एंड होने वाले जो भी नंबर होते हैं उनके वंस प्लेस पे हमेशा फाइव ही होता है। फाइव से एंड होने वाले नंबर का स्क्वायर निकालें चाहे क्यूब निकालें तो वो फाइव से ही एंड होता है। तो हम एक नंबर ले लेते हैं, कोई भी नंबर हमने ले लिया एक्स जो कि फाइव है, एनी नंबर हमने फाइव ले लिया, उसका स्क्वायर किया तो हमने फाइव ले लिया, फाइव का स्क्वायर किया हमने ट्वेंटी फाइव, ठीक है। नंबर था फाइव, उसका स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, फाइव से एंड हो गया। अब क्या इस नंबर का जो क्यूब है वो भी 25 से एंड होगा। 5 का क्यूब होता है 125। यस, ये एंड हो रहा है। एक नंबर 5 था जिसका स्क्वायर 5 से एंड हो रहा था, उसका क्यूब 125 से, उसका क्यूब हमें सिर्फ बताना था कि 25 से एंड होगा, तो ये 125 है, 25 से एंड हो रहा है। तो एक और नंबर ट्राई कर लेते हैं, नंबर ले लेते हैं हम 15, ठीक है। अब 15 का स्क्वायर है 225, ठीक है, और 15 का क्यूब जो है वो है 3375। और ये देखो ये नंबर 75 से एंड हो रहा है, 25 से एंड नहीं हो रहा। इस नंबर का स्क्वायर 5 से एंड हो रहा है, बट इस नंबर का क्यूब 25 से एंड नहीं हो रहा है। It means this statement is false. Now fourth part, there is no perfect cube which ends with 8, कि कोई परफेक्ट क्यूब नंबर ऐसा नहीं होता जो 8 से एंड हो। हम देख लेते हैं 2 का क्यूब क्या होता है, 2 का क्यूब 8 है, 8 से एंड हो रहा है। आप 12 का क्यूब ले लो, 12 का क्यूब 12 इंटू 12 इंटू 12 आप लेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा 1728। ये भी एंड से 8 से एंड हो रहा है। It means इसने कहा ऐसा कोई नंबर नहीं है परफेक्ट क्यूब नंबर जो 8 से एंड हो। तो ये नंबर 2 तो मैंने लिख दिए, इसका मतलब कुछ नंबर तो हो सकते हैं। So this statement is false. Next is the cube of a 2 digit number may be a 3 digit number. कोई 2 डिजिट का नंबर हो और उसको हम क्यूब करें तो वो 3 डिजिट का नंबर होगा। तो हम देखते हैं हमारे पास स्मॉलेस्ट 2 डिजिट नंबर क्या है, 10। सबसे छोटा नंबर लेके चेक कर लेते हैं। तो स्मॉलेस्ट 2 डिजिट नंबर है 10, और 10 का क्यूब क्या होगा, 10 into 10 into 10, that is 1000। और ये कितने डिजिट आ गए, 1 2 3 4 डिजिट्स आ गए। इससे छोटा तो 2 डिजिट का हमारे पास कोई नंबर नहीं है। स्मॉलेस्ट 2 डिजिट नंबर है जिसका क्यूब 1000 आ रहा है, जो कि 4 डिजिट्स का नंबर है। तो ऐसा कोई नंबर नहीं होगा 2 डिजिट्स का जो जिसका क्यूब 3 डिजिट्स में आ जाए। So this statement is also false. Now next part is the cube of a 2 digit number may have 7 और मोर डिजिट्स। कि अगर कोई 2 डिजिट का नंबर हो उसका क्यूब करें तो 7 या उससे ज्यादा डिजिट्स आ सकते हैं। अभी हमने पिछले पार्ट में देखा था 2 डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर था 10 और 10 का क्यूब आया था हमारे पास 1000, जिसमें कितने डिजिट्स थे, 4 डिजिट्स थे। अब हम ग्रेटेस्ट नंबर ले लें 2 डिजिट्स का, 99 है, और 99 का जब हम क्यूब करते हैं तो ये नंबर आता है जिसमें कितने डिजिट्स हैं, 1 2 3 4 5 6, 6 डिजिट्स हैं। तो 99 ग्रेटेस्ट नंबर है 2 डिजिट्स का और जिसमें 6 डिजिट्स आ रहे हैं, इसका मतलब किसी 2 डिजिट के नंबर में 7 या उससे डिजिट्स नहीं आ सकता। Last part is the cube of a single digit number may be a single digit number. कि अगर कोई सिंगल डिजिट नंबर हो तो उसका क्यूब सिंगल डिजिट हो सकता है। यस, जैसे वन का क्यूब वन, टू का क्यूब एट, सिंगल डिजिट का है, थ्री भी सिंगल डिजिट है, इसका क्यूब कितना है ट्वेंटी सेवन। लेकिन वन और टू ऐसे नंबर हैं जो सिंगल डिजिट के हैं और उनका क्यूब भी क्या रहा है, सिंगल डिजिट है। इसका मतलब cube of single digit number में भी हो सकता है। So this is true. So in this way we have completed this question true और फॉल्स। तो सभी ट्रू फॉल्स को मैंने आपको प्रूव भी करके दिखा दिया है। आप अपनी प्रैक्टिस करते रहें। Thank you.